बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आप लोगों ने अपना लेक्चर नंबर वन का सारा काम याद भी किया होगा और अपनी कॉपी पे भी उतारा होगा। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास फोर का लेक्चर नंबर टू, कंप्यूटर का टॉपिक हमारे पास है कैलकुलेटिंग मशीन और Generations। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बेसिक कंप्यूटर के बारे में पढ़ा था कि कंप्यूटर किसे कहते हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कौन कौन सी होती हैं, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ा था। अब हम लोगों ने इस लेक्चर में क्या पढ़ना है, कैलकुलेटिंग मशीन के बारे में और Generations के बारे में। अब ये क्या चीज़ है, इसका मतलब है कि पहले ज़माने में कंप्यूटर जो है किस तरह इन्वेंट हुआ था, कौन क्या नाम रखा गया था उसका, उसके बाद उसकी Generations क्या क्या थी, किस किस तरीके से कंप्यूटर बना था, वो सारा कुछ आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बहुत आसान है। अच्छा, अब टॉपिक है हमारे पास calculating machine. Originally calculations were computed by humans whose job title was computers. अब पहले ज़माने में ना कंप्यूटर्स का नाम जो था वो कैलकुलेटिंग मशीन था, उसके बाद उसका नाम कंप्यूटर हुआ था, ठीक है। अब ये लोग जो है, हम लोग कंप्यूटर किस लिए यूज़ करते हैं, कैलकुलेशंस करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, करते हैं। अब कौन कौन सी कैलकुलेशन होती है, मैथमेटिकल होती है कैलकुलेशन, अर्थमेटिक कैलकुलेशन भी हम लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं, जैसे डिवीजन, सब्ट्रैक्शन, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, ये सब कुछ हम लोग इसके अंदर सोल्व कर सकते हैं। These human computers were typically engaged in the calculations और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के हमारे जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है वो सॉल्व करने के लिए हम लोग कंप्यूटर्स को यूज़ करते हैं। The calculations of this period were specialized and expensive, requiring years of training in mathematics. पहले ज़माने में हम लोगों को इस जो ट्रेनिंग सीखने में, इसको कंप्यूटर को सीखने में या मैथमेटिक्स सीखने में बहुत टाइम लगता था, ईयर्स लग जाते थे, सालों साल लग जाते थे, क्योंकि तब ये नया नया इन्वेंट हुआ था और बहुत कम इसको जानते थे, क्योंकि पहले ज़माने में जो लोग थे वो इतनी ज़्यादा एजुकेशन को नहीं मिलती थी, तो इसलिए बहुत टाइम लगता था उनको सीखने में, और जो जिसके ज़रिए वो सीखते थे वो बहुत ज़्यादा महंगी होती थी, एक्सपेंसिव होती थी। फिर the first use of word computer was recorded in 1613, referring to a person who carried out calculations or computations. The word continued to be used in that sense until the middle of the 20th century. अब जो वर्ड कंप्यूटर का वर्ड है वो 1613 में रिकॉर्ड किया गया था, उसके बाद से ट्वेंटियथ सेंचुरी में इसका नाम जो था वो कंप्यूटर रखा गया। उसके बाद काफ़ी अरसे के बाद पहले उसको फिर कैलकुलेशन कैलकुलेटिंग मशीन कहा कहने जाने कहा जाने लगा, फिर उसके बाद उसको ट्वेंटियथ सेंचुरी में एक सही तरीके से कंप्यूटर का वर्ड यूज़ किया गया, कैलकुलेटिंग मशीन अब यूज़ नहीं किया गया। उसके बाद है हमारे पास आता है अबैकस। अब ये पिक्चर जो बनी हुई है ना, ये एक लैपटॉप की बनी हुई है और अबैकस की बनी हुई है। जो अबैकस था वो हम अब पढ़ेंगे कि अबैकस किसे कहते हैं। ये पहले कैलकुलेटिंग मशीन थी, इस तरह की कैलकुलेशन, येलो कलर की जो बनी हुई है ना पिक्चर, ये कैलकुलेटिंग मशीन थी। अब जो ये वाली कैलकुलेटिंग मशीन थी इसको कन्वर्ट किया गया है आजकल कंप्यूटर्स में, लैपटॉप्स और डेस्कटॉप कंप्यूटर्स इनमें कन्वर्ट किया गया।
ठीक है, अब हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि ये जो कैलकुलेटिंग मशीन है इसमें कैसे कन्वर्ट हुई है। हम लोगों ने स्टेप बाय स्टेप जो पढ़ना है वो आगे देखें। फर्स्ट जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है अबेकस। अब अबेकस क्या चीज़ है? The abacus is probably the first counting device. ये पहली काउंटिंग डिवाइस सबसे पहले बनाया ही अबेकस गया था, ठीक है, जिसके ज़रिए हम लोग अपने काउंटिंग वगैरह या कैलकुलेशंस वगैरह करते थे। It was invented about 5000 years ago in China. ये चाइना में 5000 साल पहले इन्वेंट किया गया था। It was the first mechanical device for calculations which could also perform arithmetic calculations. ये पहली मैकेनिकल डिवाइस थी जो हमारी कैलकुलेशन को सॉल्व करती थी और इसके ज़रिए हम लोग अपने अरिथमेटिक कैलकुलेशंस वगैरह भी सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। और ये पिक्चर जो बनी हुई है यह अबेकस की बनी हुई है। उसके बाद आता है हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है डिफरेंस इंजन। अब डिफरेंस इंजन क्या चीज़ है? पहले, पहले हम लोगों ने पढ़ा कैलकुलेटिंग मशीन कौन सी वाली थी, वो अबेकस। अब सेकंड कैलकुलेटिंग मशीन है difference engine. Charles Babbage is known as the father of computer. He was a British mathematician. He introduced a calculating machine at the size of the room. He called it difference engine. This machine was able to compute numbers. अब जो चार्ल्स बैबेज पिछले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था, फादर ऑफ कंप्यूटर कौन थे? चार्ल्स बैबेज, जिन्होंने कंप्यूटर को इन्वेंट किया था। ये कौन थे? ये ब्रिटिश मैथमेटिशियन थे। इन लो-, इन्होंने क्या किया, कैलकुलेटिंग मशीन को इन्वेंट किया जो कितने साइज़ की थी, रूम के साइज, एक पूरे कमरे जितना एक कैलकुलेटिंग मशीन उन लोगों, उन्होंने एक पूरी इन्वेंट की, इतनी बड़ी मशीन उन्होंने बनाई और जिसका नाम उन्होंने क्या रखा, डिफरेंस इंजन रखा। अब आप लोगों ने ये बात याद रखनी है कि चार्ल्स बैबेज ने जो मशीन बनाई थी कैलकुलेटिंग मशीन, वो कौन सी थी, डिफरेंस इंजन। और जो ये वाली मशीन थी क्या करती थी, आपके कम-, नंबर्स को कंप्यूट करती थी, मतलब कि सब्ट्रैक्शन, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, जितने मर्जी लार्ज नंबर्स हों उनको ये सॉल्व कर सकती थी। क्योंकि अबेकस में छोटी डिवाइस थी, उसमें ज़्यादा लार्ज नंबर जो थे वो हम लोग सॉल्व नहीं कर सकते थे, लेकिन डिफरेंस इंजन में हम लोग उसको यूज़ कर सकते थे। ये टॉपिक, ये कैलकुलेटिंग मशीन का टॉपिक यहाँ तक। ये है जनरेशन टॉपिक आपका, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, नया टॉपिक स्टार्ट हो गया अब आपका। अब इसमें जो हमने पढ़ना है वो सिर्फ थ्री Generations के बारे में पढ़ना है, first generation, second generation and third generation. अब कौन कौन सी जनरेशन होती है हमारे पास? फर्स्ट जनरेशन कौन सी है? इन 1937, 1937 में ये वाली जनरेशन जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था ना वो बना था और 1946 तक बना था, उसके बाद सेकंड जनरेशन वो बन गई थी। अब इस जनरेशन में क्या हुआ था, the first electronic digital computer was built. Digital computer जो बनाया, डिजिटल कंप्यूटर कौन सा होता है जिसमें हम लोग कैलकुलेशन वगैरह सोल्व करते हैं, वो फर्स्ट टाइम जो बनाया गया था, फर्स्ट मशीन जो बनाई गई थी डिजिटल कंप्यूटर की मशीन, वो बनाई गई थी 1937 में।
उससे पहले Calculating मशीन जो मैंने आपको पढ़ाई है ना, वो चलती थी। उसके बाद फर्स्ट जनरेशन बनाया गया था 1937 में, फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर बनाया गया था। The first general purpose digital computer, the electronic numerical integrator and computer ENIAC. ENIAC जो कंप्यूटर था, नाम है ये एनिएक, एनिएक कंप्यूटर जो था वो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था। फर्स्ट कंप्यूटर जो बनाया गया था वो एनिएक के नाम से था। उसका वेट कितना था? This computer weight 30 tons and had 18,000 vacuum tubes which are used for processing. और इस कंप्यूटर का जो वेट था वो 30 टन्स था, ठीक है। और जो वैक्यूम ट्यूब्स एक डिवाइस है वो यूज़ की जाती थी, 18,000 प्लस यूज़ की जाती थी इस प्रोसेसिंग करने के लिए कंप्यूटर के अंदर। पहले हम लोगों ने, आजकल जो कंप्यूटर है हमारे जो सीपीयू में हम लोग प्रोसेसिंग करते हैं ना अपनी, इस तरह पहले जनरेशन में जो कंप्यूटर, फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर, उनमें वैक्यूम ट्यूब्स जो थी वो यूज़ की जाती थी एज अ प्रोसेसिंग, ठीक है। जो वैक्यूम ट्यूब्स थी ना, ये एक, अ, डिवाइस का नाम है जो, अ, आपकी प्रॉब्लम्स को, कैलकुलेशंस को सॉल्व करने के लिए यूज़ की जाती थी, ठीक है। और ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाती थी, तो ये इतने जल्दी, इतना अरसा, ये जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था इतना अरसा नहीं चला था। Computers of this generation could only perform single task and they had no operating system. और इस जनरेशन के अंदर सिर्फ एक वक्त में एक ही काम किया जा सकता था, ज़्यादा काम हम लोग नहीं कर सकते थे। अगर एक वक्त में हम लोग कैलकुलेटिंग, अ, काम कर रहे हैं, कोई कैलकुलेशन वगैरह कर रहे हैं, तो एक वक्त में एक ही कर सकते थे, एक्स्ट्रा काम हम लोग इसमें नहीं कर सकते थे। और इसके अंदर कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद नहीं था, ऐसा कोई भी मेमोरी वगैरह नहीं थी कि इसमें हम लोग स्टोर कर सकें कुछ भी, ठीक है। ये थी आपके पास फर्स्ट जनरेशन। अब हमने पढ़नी है सेकेंड जनरेशन। अब सेकेंड जनरेशन बनाई गई थी 1947 में। अब इस जनरेशन में क्या किया गया था use, this generation of computer use transistors instead of vacuum tubes which were more reliable. जो इस वाली जनरेशन में क्या यूज़ किया जाता है, डिवाइस कौन सी यूज़ की गई थी, ट्रांजिस्टर्स डिवाइस जो थी वो यूज़ की गई थी, वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ नहीं किए गए थे। क्योंकि वैक्यूम, अभी मैंने आपको बताया वैक्यूम ट्यूब्स जो थे वो जो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते थे, तो हम लोगों ने क्या यूज़ किया था, ट्रांजिस्टर्स यूज़ किए थे। In 1951, the first computer of commercial use was introduced in the public UNIVAC 1. अब UNIVAC 1 जो कंप्यूटर है पहले जनरेशन में, फर्स्ट जनरेशन में ENIAC बनाया गया था, सेकंड जनरेशन में UNIVAC बनाया गया था 1951 में। जो कंप्यूटर, ऐसा कंप्यूटर था वो उसका साइज जो था फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर थोड़ा छोटा साइज था, ठीक है, और वो ज़्यादातर लोग उसको यूज़ भी कर सकते थे और उसकी जो प्रॉपर्टीज थी वो ज़्यादा अच्छी थी। और इस जनरेशन के अंदर during this generation computer had memory and operating system, और इस जनरेशन वाले कंप्यूटर के अंदर मेमोरी भी मौजूद थी कि आप लोग कुछ अपना स्टोर भी कर सकते थे और ऑपरेटिंग सिस्टम भी था इस जनरेशन में, ठीक है। अब हमारे पास आता है नेक्स्ट, ये इसके पास छोटी सी पिक्चर भी बनी हुई है और इस पिक्चर के अंदर सेकंड जनरेशन बनी हुई है। अब हमारे पास नेक्स्ट जो आती है थर्ड जनरेशन की है।
थर्ड जनरेशन जो बनाई गई थी 1963 में बनाई गई थी। The invention of integrated circuit brought us the third generation of computer. अब जो थर्ड जनरेशन कंप्यूटर थी इसमें क्या यूज़ किया गया था? इंटीग्रेटेड सर्किट। फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब, सेकेंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर्स और थर्ड जनरेशन में इंटीग्रेटेड सर्किट यूज़ किया गया था। With these inventions, computers become smaller and more powerful and more reliable, and they are able to run many different programs at the same time. In 1981, IBM introduced the personal computer. अब इस जनरेशन वाला कंप्यूटर जो थे उसका साइज़ भी छोटा था, बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, एक वक्त में ज़्यादा सारे काम कर सकते थे, बहुत ज़्यादा रिलायबल थे, मतलब काफ़ी टाइम तक चलते थे कंप्यूटर्स। और उसके बाद जो आजकल हम लोग पर्सनल कंप्यूटर्स हम लोग यूज़ करते हैं, डेस्कटॉप कंप्यूटर्स वगैरह जो होते हैं, वो 1981 में बनाए गए थे, आईबीएम ने इंट्रोड्यूस किया था फर्स्ट जो हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स थे। ठीक है, ये भी आपने लाइन याद रखनी है कि जो आईबीएम है उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था पर्सनल कंप्यूटर्स। क्लियर? अब यहाँ तक आपकी जो तीनों Generations हैं वो हो गई हैं कंप्लीट। अब हम लोगों ने आगे क्या पढ़ना है, उस एमसीक्यूज़ में पढ़ने जा रहे हैं। फर्स्ट एमसीक्यूज़ है Charles Babbage first calculating machine is known as difference engine. Abacus was invented about 5000 years ago. First generation was invented in 1937. UNIVAC is an example of second generation और integrated circuit is used in generation. कौन सा जनरेशन में यूज़ की थी? थर्ड जनरेशन में यूज़ की थी, की गई थी। ये सारे एमसीक्यूज हैं जो आप लोगों ने अपनी कॉपी में उतारने भी हैं, उसको याद भी करने हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट देखें, हमारे पास आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन। अब आ गए हैं आपके पास अब आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये भी आपने अपनी कॉपी पे उतारने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है what is abacus. Abacus is probably the first counting device. It was invented about 5000 years ago in China. It was the first mechanical device for calculations which could also perform arithmetical calculations. फिर सेकंड क्वेश्चन है who is the father of computer. Charles Babbage is known as the father of computer. He was a British mathematician. He introduced a calculating machine at the size of a room. He called it difference engine. This machine was able to compute numbers. ये आपके क्वेश्चंस हैं। एक और क्वेश्चन जो है वो भी आप लोग देख लें, आता है difference between second and third generations. Second और थर्ड जनरेशन का आपने डिफरेंस लिखना है। फर्स्ट जो है सेकंड जनरेशन का difference, the second generation computer is based on transistors और थर्ड जनरेशन है वो किस पे बेस्ड करते हैं, third generation is based on integrated circuit. और सेकंड जनरेशन है इट इज़ एक्सपेंसिव और जो थर्ड जनरेशन है it is less costly.
सेकेंड जनरेशन है it is also as compare to third generation it is slow और थर्ड जनरेशन जो है वो फास्ट है as compare to second generation और जो सेकेंड जनरेशन की जो मेमोरी है वो it has less memory और थर्ड जनरेशन की it has large memory उसके ज़्यादा मेमोरी हम लोग ज़्यादा चीज़ें ज़्यादा जो है हम लोग उसको स्टोर कर सकते हैं थर्ड जनरेशन में। ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस है, ये भी आप लोगों ने अच्छे तरीके से याद कर लेना है। अपना सारा काम आप लोगों ने अपनी कॉपी के ऊपर उतारना है, याद करना है, अच्छा नीट नीट काम उतारना है, डेट एंड डे लिख के, जैसे आप लोगों ने पहला काम अपना नीट नीट उतारा है, इसी तरह अगला काम भी उम्मीद है कि आप लोग नीट नीट उतारेंगे। अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।